कि जल्दी ही activa 7G भी आने वाला है इंडियन मार्केट के अंदर। नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे हो आप लोग? आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ best scooter for college student. City में ट्रैफिक बढ़ते जा रही है और ऐसे में स्कूटर्स अच्छा चॉइस बनते जा रहे हैं क्योंकि इनको सिटी ट्रैफिक में चलाना इजी होता है और इनके अंदर स्टोरेज के भी अच्छे ऑप्शंस आप लोगों को मिल जाते हैं, साथ में माइलेज भी बढ़िया मिल जाता है और आज तो बहुत से फीचर्स भी मिल जाते हैं like fully digital instrument cluster और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जैसे अच्छे फीचर्स। और ये सब चीज़ तो कॉलेज स्टूडेंट्स को चाहिए, राइट? तो अगर आप भी अपने लिए डेली कम्यूट करने के लिए एक अच्छा scooter देख रहे हो तो आप लोग सही जगह पर आए हो, क्योंकि ये वीडियो में मैंने ऐसे 10 बेस्ट स्कूटर्स को इंक्लूड किया है और सब स्कूटर्स का latest on road price and real world mileage भी शेयर किया है, जिसके वजह से आपको थोड़ी एक्स्ट्रा हेल्प हो जाएगी। ये वीडियो को मैंने कैटेगरीज में डिवाइड किया है, तो बात करते हैं सबसे पहले वो स्कूटर्स का जो कम बजट में आते हैं, दिखने में भी ठीक लगते हैं और माइलेज तो बेस्ट देते हैं। तो सबसे पहला scooter है हीरो प्लेशर प्लस एक्सटेक। ये scooter का लुक अच्छा है और ये एक लाइट वेट scooter है जिससे इसको सिटी ट्रैफिक में हैंडल करना बहुत ही ज़्यादा इजी है। इसका latest on road price range है मेरे यहाँ पर मीन्स की थाने महाराष्ट्र में 95,000 से लेके 98,000 के बीच में। अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है तो आप इसके नॉर्मल वर्जन के लिए भी जा सकते हो, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा प्लेशर प्लस एक्सटेक क्योंकि इसके अंदर थोड़े अच्छे फीचर्स आपको मिल जाएंगे और इसके अंदर 110.9 सीसी का एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8 bhp का and 8.7 newton metre torque generate करता है। जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि इसके अंदर अच्छे फीचर्स भी आपको मिल जाएंगे और माइलेज भी अच्छा डिलीवर करता है, लाइक 50 से लेके 52 kmpl के बीच में। आपकी हाइट अगर ज़्यादा है तो मे भी हो सकता है कि आपके लिए ये scooter थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील हो। ब्रेकिंग की परफॉर्मेंस अच्छी है और इसके अंदर अभी के लिए आपको ओनली ड्रम ब्रेक का ही ऑप्शन मिलेगा। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट scooter के बारे में, तो वो है TVS Jupiter. ये scooter में दो मॉडल्स है, एक है 110 सीसी वाला और दूसरा है 125 सीसी वाला। दोनों भी स्कूटर्स में आपको बहुत ज़्यादा स्पेस और बहुत अच्छा माइलेज भी मिल जाएगा। इसके साथ साथ कुछ लेटेस्ट फीचर्स भी आपको इसके अंदर मिल जाएंगे, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा जुपिटर 110। इसका latest on road price range है मेरे यहाँ पर 90,000 से लेके 1,07,000 के बीच में और इसके अंदर 109.7 सीसी का एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 7.77 bhp का and 8.8 newton metre torque generate करता है। इसका वेट है ओनली 109 kgs का और ये scooter इंडिया में फेमस है, खास करके इसके बहुत ही अच्छे माइलेज के वजह से। यस, इसका रियल वर्ल्ड माइलेज है 50 से लेके 52 kmpl के बीच में।
इसके अंदर आपको ड्रम एंड डिस्क ब्रेक दोनों के भी ऑप्शंस मिल जाएंगे और सेफ्टी के लिए टीवीएस की एसपीटी ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी भी मिल जाएगी। बिल्ड क्वालिटी इसकी अच्छी है और जैसे मैंने आपको बोला कि इसके अंदर आपको सबसे ज़्यादा स्पेस मिल जाएगा। तो चलिए अभी नेक्स्ट scooter के बारे में बात करते हैं, तो वो है होंडा डियो। ये scooter के लिए आप जा सकते हो अगर आपको एक ट्रस्टेबल scooter चाहिए तो, जिसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए और फीचर्स भी अच्छे हो, तो ये scooter आपके लिए है। होंडा डियो में 109.51 सीसी का फैन कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 7.65 bhp का and 9 newton metre torque generate करता है। ये इंजन स्मूथ है और माइलेज भी अच्छा डिलीवर करता है, लाइक 48 से लेके 50 kmpl के बीच में। उतना ही नहीं, इसकी प्राइस रेंज भी सही है, लाइक 87,000 से लेके 92,000 के बीच में। डियो में आपको अभी के लिए ओनली ड्रम ब्रेक का ऑप्शन मिलेगा और सेफ्टी के लिए होंडा की सीबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी भी मिल जाएगी। इसका वेट है 105 केजीज का और मेरे पास इसका ओल्ड मॉडल था। स्टिल ये scooter एक ट्रस्टेबल है और सिटी में चलाने के लिए परफेक्ट चॉइस है। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी के स्कूटर्स का, जिनके अंदर आपको सबसे ज़्यादा फीचर्स वाले स्कूटर्स मिल जाएंगे। तो सबसे पहला scooter है हीरो जूम। ये scooter उनके लिए है जिनका बजट कम है और उनको सब कुछ चाहिए, मीन्स की अच्छा लुक भी चाहिए, अच्छे फीचर्स भी चाहिए, अच्छा इंजन भी चाहिए, तो ये scooter आपके लिए है। इसके अंदर 110.9 सीसी का एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.05 bhp का and 8.7 newton metre torque generate करता है और माइलेज भी अच्छा डिलीवर करता है, लाइक 48 से लेके 50 kmpl के बीच में। ये इंजन पहले से अभी और भी ज़्यादा स्मूथ है और वाइब्रेशन आपको थोड़े से कम मिलेंगे इसके अंदर। साथ में परफॉर्मेंस भी इसकी अच्छी है। जूम पे आपको ड्रम एंड डिस्क ब्रेक दोनों का भी ऑप्शन मिल जाएगा और सेफ्टी के लिए हीरो की आईबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी भी मिल जाएगी। इसका वेट है 109 केजी और जूम का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर 89,000 से लेके 99,000 के बीच में। इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है और इसके पार्ट्स भी सस्ते हैं। हीरो ने इसको स्पेशली यंग जनरेशन को ध्यान में रखकर बनाया है, जिनको अच्छा लुक भी चाहिए और अच्छे फीचर्स भी चाहिए। तो चलिए अभी नेक्स्ट scooter के बारे में बात करते हैं, तो वो है हीरो डेस्टिनी 125 एक्सटेक। ये scooter मिक्सचर है सब चीज़ों का, मीन्स कि इसके अंदर आपको कुछ मॉडर्न फीचर्स मिल जाएंगे, एक 125 सीसी का इंजन मिल जाएगा और साथ में लुक भी अच्छा है। और उतना ही नहीं, ये सब चीज़ें आपको कम प्राइस रेंज में मिल जाएगी, मीन्स कि इसका latest on road price range है 94,000 से लेके 1,02,000 के बीच में। ये scooter की हैंडलिंग बहुत ही अच्छी है, जिससे इसको सिटी ट्रैफिक में चलाना या हैंडल करना बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाता है। और इसके सस्पेंशन का सेटअप भी अच्छा है, जिससे आपको राइड क्वालिटी अच्छी मिलेगी। डेस्टिनी में 125 सीसी का एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 9 bhp का and 10.4 newton metre torque generate करता है। और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 44 से लेके 47 kmpl के बीच में।
सब चीज़ सही है बट जस्ट सिर्फ एक चीज़ मिसिंग है एंड वो है डिस्क ब्रेक, और उसी के वजह से इसकी ब्रेकिंग की परफॉर्मेंस थोड़ी सी वीक है हाई स्पीड के अंदर। इसका वेट है 114 केजीज का। तो चलिए अभी नेक्स्ट scooter के बारे में बात करते हैं, तो वो है टीवीएस एनटॉर्क। मैं इसके बारे में कुछ ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि ये scooter पहले से ही पॉपुलर है यंगस्टर्स के अंदर। इसके अंदर आपको बेस्ट इन क्लास फीचर्स मिल जाते हैं, इंजन भी पावरफुल है और दिखने में भी अच्छा लगता है, जिसके वजह से यंगस्टर्स की ऑब्वियस चॉइस बन जाता है। ये बात तो है कि इसके अंदर जो न्यू मॉडल आया है वो बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली है। लाइक इसका लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है one lakh and four thousand से लेके one lakh and twenty seven thousand के बीच में। मीन्स कि अगर आप टेन थाउजेंड एक्स्ट्रा दोगे तो शायद से आपको वन सिक्सटी या वन फिफ्टी फाइव सीसी का scooter मिल जाएगा। एनटॉर्क में आपको 124.8 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 9.25 bhp का एंड 10.5 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये इंजन पूरे सेगमेंट में सबसे ज़्यादा पावरफुल है और पिकअप भी अच्छा है, बट पावर ज़्यादा होने के वजह से माइलेज थोड़ा सा कम मिलेगा आपको। लाइक इसका रियल वर्ल्ड माइलेज आपको 38 से लेके 40 के एम पी एल के बीच में मिल जाएगा। इसका वेट है 116 केजीज का और इसके अंदर एक और छोटा सा इशू है, वो है इसकी बिल्ड क्वालिटी का। तो चलिए अभी नेक्स्ट scooter के बारे में बात करते हैं, तो वो है सुजुकी एवनिस 125। ये scooter बहुत जल्दी पॉपुलर होते जा रहा है इंडियन मार्केट के अंदर, क्योंकि दिखने में कुछ कुछ एनटॉर्क जैसा लगता है बट बाकी सब एनटॉर्क से अच्छा है। लाइक इसका इंजन, इसका माइलेज और इसके अंदर आपको बेटर क्वालिटी पार्ट्स भी मिल जाते हैं। लास्ट मंथ इसकी सेल्स बहुत ही अच्छी हुई थी इंडिया में, क्योंकि ये एक अफोर्डेबल scooter है। लाइक इसका लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है वन लाख एंड एट थाउजेंड से लेके वन लाख एंड फिफ्टीन थाउजेंड के बीच में। एवनिस में लेटेस्ट फीचर्स के साथ साथ आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिल जाएगी, जो आज के टाइम पर एक एक्स्ट्रा एडेड एडवांटेज है। इसमें आपको 125 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.58 bhp का एंड 10 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये इंजन की परफॉर्मेंस अच्छी है और फ्यूल एफिशिएंसी तो बहुत ही अच्छी है। लाइक 52 से लेके 54 के एम पी एल के बीच में इंजन इसका स्मूथ है एंड रिलायबल है एंड सीटिंग पोजीशन भी अच्छी है। इसका वेट है 106 केजीज का और इसके अंदर अभी के लिए आपको ओनली डिस्क ब्रेक का ऑप्शन मिलेगा। तो चलिए फाइनली बात करते हैं वो स्कूटर्स का जिस पर लोग ट्रस्ट करते हैं और आप भी आराम से ट्रस्ट करके उनको ले सकते हो। तो सबसे पहला scooter है यामाहा रेजेड आर 125।
ये scooter की पॉपुलैरिटी बढ़ते जा रही है और क्यों नहीं, रे जेड आर दिखने में कुछ अलग लगता है। फीचर्स इसके अंदर आपको अच्छे मिल जाएंगे और इंजन भी अच्छा है। इसका latest on road price range है मेरे यहाँ पर one lakh and two thousand से लेके one lakh and fifteen thousand के बीच में। इसके अंदर आपको 125 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.04 bhp का एंड 10.3 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। और ये पहला scooter है अपनी कैटेगरी के अंदर जिसके अंदर आपको हाइब्रिड टेक्नोलॉजी वाला इंजन मिल जाएगा, जिसके वजह से इसका माइलेज काफ़ी अच्छा हो जाता है। लाइक इसका माइलेज आपको 52 से लेके 56 kmpl के बीच में आराम से मिल जाएगा। रेजेड बहुत ही लाइट वेट scooter है। लाइक इसका वेट है ओनली 99 केजीज का, मोस्टली इसकी फाइबर की बॉडी के वजह से, इसीलिए इसको सिटी में चलाने के लिए बहुत ही ज़्यादा आसानी होती है। फुटबोर्ड की साइज़ थोड़ी सी छोटी है जिसके वजह से टॉलर राइडर के लिए मे भी प्रॉब्लम हो सकती है और बिल्ड क्वालिटी थोड़ी और बेटर होनी चाहिए थी। इसके अंदर आपको ड्रम एंड डिस्क ब्रेक का ऑप्शन मिल जाएगा और साथ में सेफ्टी के लिए यूबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी आपको मिल जाएगी। तो चलिए अभी नेक्स्ट scooter के बारे में बात करते हैं, तो वो है सुजुकी एक्सेस 125। ये scooter का लुक नॉर्मल है, लाइक क्लासिक लुक, बट उसके साथ साथ आपको इसके अंदर फीचर्स अच्छे मिलते हैं और उतना ही नहीं, ये सब चीज़ आपको बहुत ही कम प्राइस रेंज में मिल जाता है। लाइक इसका latest on road price range है मेरे यहाँ पर 99,000 से लेके 1,12,000 के अंदर। यस, सही सुना आपने, इसका लोअर मॉडल अभी भी 1 लाख के ऑन रोड प्राइस रेंज में आ जाता है। एक्सेस में आपको 124 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाता है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.6 bhp का and 10 newton metre torque generate करता है। और ये scooter माइलेज भी अच्छा डिलीवर करता है, लाइक 50 से लेके 52 kmpl के बीच में। इसके अंदर आपको ड्रम एंड डिस्क ब्रेक दोनों का भी ऑप्शन मिल जाएगा और साथ में सेफ्टी के लिए सीबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी भी मिल जाएगी। पावर डिलीवरी भी स्मूथ है और राइड क्वालिटी भी इसकी अच्छी है। इसमें आपको बाकी सब स्कूटर्स के जैसे आइडल स्टार्ट एंड स्टॉप का स्विच नहीं मिलता है और इसका वेट है ओनली 103 केजीज का। तो चलिए फाइनली बात करते हैं लास्ट scooter के बारे में, तो वो है होंडा एक्टिवा। ये scooter इंडिया में बहुत पहले से है और एक ट्रस्टेबल scooter है। बिल्ड क्वालिटी भी इसकी अच्छी है और इंजन भी बेस्ट इन क्लास आपको इसके अंदर मिलेगा, बट इसके अंदर आपको फीचर्स ज़्यादा नहीं मिलेंगे और लुक भी इसका सिंपल है। इसके अंदर 109.51 सीसी का फैन कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 7.68 bhp का एंड 8.84 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। इसका इंजन सुपर रिफाइंड है और माइलेज अच्छा डिलीवर करता है, लाइक 48 से लेके 50 kmpl के बीच में। कुछ बॉडी पार्ट्स इसके आपको मेटल्स के मिल जाएंगे और इसकी सीट बड़ी एंड स्पेशियस है। और हाँ, अगर आपका बजट अच्छा है तो आप एक्टिवा 125 के लिए भी जा सकते हो। एक्टिवा 6G में अभी के लिए ओनली ड्रम ब्रेक का ही ऑप्शन आपको मिलता है और न्यूज़ कुछ ऐसे आ रही है कि जल्दी ही activa 7g भी आने वाला है इंडियन मार्केट के अंदर। तो अगर आप लोग थोड़ा सा वेट कर सकते हो तो it's really good. Thank you so much guys for watching. अगर आप लोगों को कोई भी तरीके का डाउट है किसी भी scooter के रिगार्डिंग तो आप लोग नीचे comment कर सकते हो या फिर मुझे मेरे इंस्टाग्राम या फेसबुक पे मैसेज कर सकते हो। Thank you so much guys for watching. Bye bye and congratulation for your new scooter.